हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं कंपेर करने वाला हूँ ओनर पैड 9 को वन प्लस पैड गो से वो ही पॉइंट डिसकस करूँगा जो कि प्रैक्टिकली कुछ डिफरेंस क्रियेट यहां पे करते हैं वीडियो को एंड तक देखिए वीडियो पसंद आये तो जरूर दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, थोड़ा शेयर कर जीजिए और दोस्तों चैनल को सस्क्राइब कीजिए इससे मुझे काफी जादा मोटिवेशन मिलेगा तो बिलकुल प्रैक्टिकल चीजों पर जो है तोस्तों मैं यहां पर बात करने वाला हूँ फालतू-फालतू की कोई बात जो है हम लोग यहां पर नहीं करने वाले हैं देखो, स्क्रीन को लेके एक ऐसी चीज है जिसके लिए जो है लोग इन टैबलेट्स को ले रहे है और बाइद वे मैं आपको बता दूँ अगर आप college going students हैं या फिर आप school going students भी है अपार्ट फॉर्म प्रोग्रामिंग ऐसी कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो कि आप इन टैबलेट्स में न कर सके है ठीक है पूरा आपका Chrome है desktop version में जो है दोनों टैबलेट्स में खुल जाएगा word हो गया आपका doc हो गया PDF हो गया सब कुछ खुल जाएगी तो college के काम, school के काम पूरे हो जाएगे programming को छोड़के सारे काम हो जाएगे तो जिनको लगता है कि जिनका budget कम है और उनको tablet लेना चाहिए तो बिल्कुल यह चीज यहाँ पर consider कर सकते है screen को लेके मैं आपको important update यहाँ पर देता हूँ honor pad की जो screen है 16 is to 10 aspect ratio है whereas one plus pad go की जो screen है 7 is to 5 है इसका practical implication में आप लोग को बता देता हूँ 7 is to 5 है इसका मदलब यह लगभग square है one plus pad go मैं बोल रहा हूँ यह screen लगभग square है fully square नहीं है because it's 7 is to 5 तो इससे होता क्या है दोस्तो जो आपका मैं आपको एक चीज बता देता हूँ कि यह पकड़ने में आपको भारी लगेगा बिल्कुल इसकी जो in hand feel होगी ना वो आपको भारी लगेगी तो in hand feel जब आप लोगे ना तो ज्यादा comfortable for a long duration आपको honor pad मिलेगा फिर इससे एक और चीज आती है 16 is to 9 के जो वीडियोज होते हैं जो इससे कि आप यहाँ पे देख रहे हो जो कि आपकी YouTube पे चलते हैं mobile में देखा होगा side में black bars आ जाते हैं अगर आप landscape mode में पकड़ोगे तो side में black bar आ जाएंगे उपर नीचे नहीं आते हैं लेकिन tablet में क्या होता है दोस्तों अगर आप rectangularly उसको पकड़ रहे हो landscape में पकड़ रहे हो तो उपर नीचे black bar आते हैं तो screen अगर 16 is to 9 है तो पूरी screen cover हो जाएगी लेकिन screen अगर 16 is to 10 है तो आपको उपर black bars दिखेंगे ही दिखेंगे जैसे कि honor pad 9 में दिखेंगे लेकिन ये situation और ज्यादा worse हो जाती है 7 is to 5 1 plus के aspect ratio में आपको उपर नीचे बहुत ज्यादा मोटे मोटे black bar दिखेंगे कितने मोटे कि लगभग 16 is to 9 के aspect ratio के वीडियो में जो ये वाला YouTube वीडियो अगर आप उसमें देखोगे ना तो मान के चलो 100 में से लगबग 35% screen आपकी काली होगी यानि आप 65% of the screen का ही utilization कर रहे हैं तो बड़ी screen ये लोग दे रहे हैं तो उसका कोई उतना ज्यादा फाइदा नहीं है when you watch the content now the things start getting more worse when the content is in 21 is to 9 aspect ratio या फिर थोड़े लंबे aspect ratio में रहता है जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा कि आजकल बहुत सारे YouTube वीडियो थोड़े ऐसे लंबे वाले aspect ratio में आते हैं तो उसमें और ज्यादा black bar देगा तो यार कही ने कही बात गुमा फिरा कि ये आजाती है कि tablet आप कितना भी ज्यादा बड़ा कर लो लेकिन अगर आप aspect ratio वीडियो के हिसाब से नहीं रखोगे ना तो वीडियो पूरा screen में दिखेगा नहीं यार देखो tablet लेने का ultimate purpose ही है यह कि बड़ा दीखे है ना बड़ा दीखे थोड़ा मलब आपकी आपको को relaxation मिले तो OnePlus tablet में आपको ये problem देखने को मिलेगी और ये मैंने practically feel की है दोस्तों इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ परास Honor के tablets में ये वाली problem है लेकिन कम है as compared to OnePlus Pad Go ना मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ दोस्तों जैसे कि ये देख रहे हो ना this is iPad Air 3rd generation ठीक है तो ये भी लगबग square-ish ही है तो इसमें जो problem है ना उस हिसाब से मैं आप लोग को बता रहा हूँ ये सेम problem आप लोगों को OnePlus Pad Go में भी देखने को यहाँ पर मिल जाएगी ना एक और चीज़ ये हो गया drawback हो गया इस aspect ratio का लेकिन इस चीज़ का अच्छा aspect ratio ये है कि आप उसमें जब किताब पढ़ेंगे ना तो आपको काफी ज़ादा comfortable महसूस होगा किताब पढ़ने का एक और मैं आप लोगों को आगे चलके बता देता हूँ यहाँ पर चीक है नाओ यहाँ पर मैं आपको एक और चीज़ बता देता हूँ कि Android 13 दोनों में है और Android 14 का update आप लोगों को मिलेगा ही मिलेगा और यहाँ पर every update plays a very very important role the reason being is कि जो आपका Android when it comes to mobile है वो काफी ज़्यादा developed है इतना ज़्यादा developed है कि आगे 4-5 साल कुछ update नहीं भी आए तो भी आप अराम से use कर लोगे whereas in case of tablet चीज़े उतनी ज़्यादा developed नहीं है उतनी ज़्यादा optimized नहीं है तो दोनों में आपको Android 14 का update मिलेगा और एक और चीज़ जो की OnePlus tablet में आपको अच्छी देखने को मिलिए कि आप YouTube background में चला सकते हो बंद कर दो screen गाना पीछे जो है बसता रहेगा तो यह feature इन लोगों ने दिया हुआ है और यह feature standardized हो जाएगा Android 14 में क्योंकि मेरा जो friend है roommate है उसके इसमें Android 14 में यह feature आ चुका है कि YouTube जो है background में चलता है So you don't no more need to purchase YouTube premium if you want to hear YouTube on a background side फिर बात आती है एसेसरी को लेके Honor के साथ में जो आपको free magic keyboard मिल रहा है न उसकी कीमत मार्केट में 2000 से कम नहीं है फिरस OnePlus Pad Go की जो एसेसरी है ठीक है अलग से लेनी पड़ेगी और आप अगर सोच रहे हैं कि OnePlus Pad की जो standardized एसेसरी अगर आपके पास है या फिर आपको कई standard rate में मिल रही है मैं OnePlus Pad की बात कर रहा हूँ not OnePlus Pad Go की तो उसकी एसेसरी इसमें fit नहीं होती are you getting it कोई cross functionality जो है यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलती है now एक और चीज़ आपको Honor tablet में अच्छी मिलेगी दोस्तो that is की ebook mode मैं यहाँ पर eye protection mode की बात नहीं कर रहा हूँ it's a proper ebook mode now देखो it's not about eye safety feature eye safety feature दोनों ही है लेकिन ebook mode जो आपको मिल रहा है इससे पढ़ने में आपको काफी ज़्यादा आसानी मिलेगी now one plus वाले जो tablet है इसमें 144 hertz इन लोगों ने mention किया हुआ है दोस्तो लेकिन कोई भी app 120 hertz से ज़्यादा यहाँ पर support नहीं कर रही है तो आपको Honor में भी 120 hertz मिल रहा है ठीक है यहाँ पर one plus pad go में भी आपको 144 मिल रहा है तो भी उतने काम का नहीं है विकोज कोई भी app हो 120 hertz तकी जो है max आप लोगों को यहाँ पर देगी फिर one plus pad go के operating system में सबसे खराब बात मुझे यह लगी जो कि android 40 में यह लोग बिल्कुल मुझे लगता है कि fix करेंगे कि जो नीचे का जो taskbar होता है जब भी कोई app की app चल रही है ठीक है आप नीचे से pull नहीं कर सकते और यह बहुत बड़ा सरदर दे दोस्तों यानि आपको नीचे taskbar से कुछ भी app उपर लेनी है तो उसके आपको क्या करना पड़ेगा आपको app बन करनी पड़ेगी वेरास यह सेम चीज ओनर वाले operating system में बिल्कुल सही है आप जब भी app खुलके रखते हैं तो नीचे से आप taskbar पुल कर सकते हैं ठीक है तो taskbar में आपकी most of the popular apps रहती हैं जितनी भी apps हैं उसमें से कुछी apps चुनीनदा रहती हैं जो कि आप taskbar पर रखोगे क्योंकि they are most likely to be assist तो oneplus pad में आपको हमेशा क्या करना पड़ेगा आप बन करो जो भी app चल रही है उसको बन करो और नीचे से जो है app को फिर taskbar को pull up करो फिर दूसरी app खोलो और ये काम बहुत आता है ठीक है ये काम बहुत आता है because tablet का ultimate use ही इस चीज से होता है multitasking से फिर एक और चीज में आपको बता दू untu2 scores के बारे में जो की लोगों को confusion होगा देखो यार snapdragon 6 Gen 1 आपको honor tablet में है तो यहाँ पर untu2 score है 456,175 whereas mediatek helios g99 जो की oneplus pad go में यूज किया गया है उसका है 4,16,194 तो definitely honor का जो snapdragon 6 Gen 1 है उसका untu2 score ज्यादा है वही geekbench में single core multi core की बात करें तो 861 2516 है और वही अगर मैं बात करूँ यहाँ पर oneplus pad go के g99 की तो वहाँ पर 729 और 1979 single core multi core respectively मिलता है 861 versus 729 2516 versus 1979 single core multi core score का यह है तो overall हिसाब यह है कि honor का जो tablet का processor है वो सही में अच्छा है इन लोगों ने अच्छा बनाया हुआ है यहाँ पर फिर उसके बाद मैं आपको बता दूँ कि honor के साथ जो आपको यहाँ पर cover मिल रहा है bluetooth keyboard जो मिल रहा है वो अलग से charge होता है यह मत सोचना कि bluetooth cover अगर आप charge कर रहे हो तो आपका tablet भी charge हो रहा है ऐसी बात नहीं है चाइना का जो variant आपको देखने को मिलता है honor pad 9 का उसके अंदर इन लोगों ने anti glare display डाली है जो की सही है ऐसा इंडिया में भी इन लोगों को देना चाहिए था but I think for some reason I don't know why it is not available here यह बिल्कुल होना चाहिए था एक और चीज यहाँ पर मुझे पता लगी कि honor pad में कोई LTE version नहीं है whereas oneplus pad में आपको LTE version देखने को मिलता है LTE यानि SIM card लगती है क्या SIM card वाला version लेना चाहिए तो यार देखो मेरा तो ऐसा मानना है कि SIM card जिस भी चीज में लगती है उसका दीरे-दीरे कबाड़ा होना तय है चाहिए फोन में ले लो तो Wi-Fi only वाला अगर variant आप लोग लेते होना तो 4-5 साल कुछ भी नहीं होगा मैं आपको बता रहा हूँ लेकिन अगर हाँ SIM card वाला variant लेते होना तो दीरे-दीरे प्रोसेसर भी जो है जंग खाने लग जाएगा ऐसा मेरा experience है दोस्तों मैं जो tablet यूज़ कर रहा हूँ उस हिसाब से I think इतना लंबे चलने के पीछे कारण पांच साल हो जाएंगे इस tablet को इस November में ठीक है यही कारण है कि यह Wi-Fi only है यानि Wi-Fi के चल रहा है उससे catch करके यह जो है चल रहा है तो अगर आप लंबा चलाना चाहते हैं आपके घर में Wi-Fi सिस्टम है और ओफिस में Wi-Fi सिस्टम है सिर्फ Wi-Fi वाला लो SIM card वाला यह सोच के मत लो कि आगे चल के ज़रुद पढ़ जाएगी ऐसा कुछ नहीं होता Rarely भी होता है तो kindly manage It's worth to take Wi-Fi only model फिर बात आती ही दोस्तो डिस्प्ले brightness को लेके Honor में 500 Nights है OnePlus Pad में आपका 400 Nights है तो इससे होता क्या है कि मैं आपको बता दिता हूँ यह matter करता है बहुत ज़्यादा matter करता है especially आप अगर आजकल के थोड़े अच्छे वीडियो quality वाले contents देखोगे न तो इसमें आपको difference पता लग जाएगा बाकि दोनों ही display sunlight में कुछ आपको brightness देखने को मिलेगी because it's just 500 और 400 nits respectively एक और चीज मैं यहाँ पर आपको बता दू दूनों ही case में आप SSD डिबग कर सकते हो तेक है दूनों ही case में आपको 256 storage मिल रहा है लेकिन आप दूनों ही case में जो SSD होती है अलग से वो छोटी वाली आती है वो आप लगा सकते हैं हार्डिस में आपको हो सकता है यहाँ पर अलग से power source करना पड़े लेकिन आप SSD जो है portable SSD हो गया आपका pen drive हो गया वो आराम से यहाँ पर debug कर सकते हैं यह थे दोस्तों कुछ practical चीजें जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई मुझे उमीर है आपको लोगों को इस वीडियो से काफी ज़ता value मिली होगी थैंक्यू, have a nice reference